हुजेन में महत्मा गांधी के 150 वी वर्षिगाट पर संकल्प यात्रा में केंद्रिय मंत्री थावचंद गहलोत शामिल हुए शीर सागर मैदान पर कारिक्रम में केंद्रिय मंत्री के साथ सांसत अनिल फिरोजिया, पूर्व मंत्री पारस जैन, सहेत बिजेपी के आला नेता और कारिकरता भी मौझूद थे इस मौके पर गहलोत ने कहा कि प्लास्टिक को छोड़ कर कपड़े की थैली का उप्योग करें, पर्यावरन को सुरक्षित रखने के लिए सिंगल यूजड प्लास्टिक को भी ना कहें आज महात्मा गांदी जी की एक सो पचाश्वी जन्म जैन्ती है सारे देश में देश के एसेश्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के आवान पर और भारती जन्ता पार्टी के राष्टी अधर्श के आवान पर देश भर में गांदी संकल प्यात्रा का आयोजन किया जा रहा है ठीक इसी प्रकार का आयोजन आज उज्जेन में भी आयोजित किया जा रहा है उज्जेन में इस छेत्र के लोगपरी सांसत अनिल फिरोजिया जी के नेतरतों में ये महात्मा गांधी संकल प्यात्रा निकल रही है आज के दिन देशवाशियों से पुरधान मंत्री जी ने अपील की है कि गांधी जी ने जो स्वच्छता का सपना संजोया था उस स्वच्छता को साकार रूप देने के लिए देश भर में स्वच्छता अभियान चलाया उसको जन्ता ने हाथ वहाथ आंदोलन का रूप दे करके अपनाया था देश स्वच्छ हुआ देश स्वच्छ हो रहा है आज के दिन उन्होंने प्लास्टिक को तिलान जदी देने का आवान किया है मैं भी प्रधाल मंत्री जी के आवान में अपनी सहमाती व्यक्त करते वे अपील करता हूँ कि सभी नागरीक सभी देशवासी प्लास्टिक को तिलान जली दे करके कपड़े की थेली का उपयोग करने की क्रपा करें कि यह जांच प्रिक्रियां का हिस्सा है इस पर हमें कोई टिपनी करने की आवश्यक्ता नहीं है कुछ परिणाम सामने दिखना चाहिए बहुत देर से यह चर्चा चल रही बहुत दिनों से चर्चा चल रही पर अभी तक कोई ठोस कि दिशा सामने नहीं दिखाई दे रहे हैं अगर वो इसकी गंबिरता को ज्यादा मैसूस करते हैं कि गंबिर विशे तो उनको ही उत्तिस्त्री जांच कराने पर विचार करना चाहिए अगरा करा था कि पूरे देश में गांधी के सपने का भारत उसी गांधी संकल यात्रा का आयोजन किया जाए और उसी में सब यात्रा में संब्लित हुए है और आप देख रहे हैं कि काफी उस्सा है उमंगे हमारे वरिष्ट नेता अजणिय थाबरचन जी घेलो साब जो सामा जी के बम निया मंत्री वाज वो भी इस यात्रा में पेदल चलने के लिए पदियात्रा में संब्लित होने आए हैं और यह यात्रा पूरे 31 तिसंबर तक चलेगी और इसमें उद्देश यह है कि गांधी जी का सपनों का भारत उसको लेके जन अवियान चलाना है और जन जागरन करना है और लोगों को प्रेरित करना है कि इसे गांधी जी चाहते थे कि सच्छता हो तो मोधी जी ने सबसर्व प्रथम अगर और को काम करा तो सच्छता अवियान करा जो आज एक जन अंदोलन हो गया है तो अईशे प्लास्टिक का जो भारत का बात मु 장 प्रदान बंत्री जी ने बोली है तद्या अब alleen संकल झाल